दोस्तों यूट्यूब पर ऐसे लाखों वीडियो मिल जाएंगे आपको जिसमें बताया जाता है कि कैसे पीलर वाला घर बनाया जाता है, लेकिन ऐसे बहुत ही कम वीडियो आपको मिलेगा जिसमें ये बताया जाता हो कि Bina pillar ka ghar किस तरह से बनाना चाहिए। मैंने इससे पहले ऐसे दो वीडियो डाला है अपने चैनल पे जिसमें मैंने बताया है कि Bina pillar ka ghar कैसे बनाया जाता है, लेकिन आज का वीडियो में और एक तरीका बताऊंगा दोस्तों आपको कि आप Bina pillar ka ghar कैसे बना सकते हैं, वो भी मजबूती के साथ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अशोक है और आप सबों का Ashok house construction की और एक वीडियो में स्वागत है। दोस्तों अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें। बिल्कुल फ्री है दोस्तों, सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, ताकि जो हम वीडियो अपलोड करें अगला वीडियो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए दोस्तों। नोटिफिकेशन के जरिए आप हमारे वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि मैं इस चैनल में इसी तरह का वीडियो लाते रहता हूं, construction लाइन की सारी जानकारी देता हूं दोस्तों। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों, तो प्लीज़ से जाके सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप फाउंडेशन कटिंग करते हैं दोस्तों, बाद में चिनाई यानी कि जोड़ाई का काम करते हैं, उसके बाद डीपीसी करते हैं और बाद में उसके ऊपर फिर से चिनाई करते हैं दोस्तों, ठीक है। उसके बाद लिल्टर फिर ढलाई करते हो या फिर सीट डालते हो, यही करते हैं ना। लेकिन मैं आज जो बताऊंगा कुछ अलग तरह का बताने वाला हूं, लेकिन इससे पहले आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए बिना देरी के वीडियो के मुद्दे पर आते हैं दोस्तों। पहले आप फाउंडेशन कटिंग करेंगे जिसका डीप मिनिमम ढाई फीट हो, ठीक है। उसके बाद फाउंडेशन में नीचे बढ़िया से पिटाई कर लें जिससे नीचे का मिट्टी बढ़िया तरह से बैठ जाए, ठीक है दोस्तों। उसके बाद अगर आप फाउंडेशन में मेटल डालना चाहते हो तो मेटल डाल सकते हो, और नहीं तो उस पर यानी कि फाउंडेशन में दोस्तों आप नीचे बालू एक लेयर डाल दें, तकरीबन दो इंच डालकर बराबर कर लें और उसके बाद दोस्तों उस पर आप सोलिंग करें, फिर आप चिनाई करें। जब आपका प्लिंथ बराबर हो जाए तो आप डीपीसी नहीं करें दोस्तों। जी हाँ, आप डीपीसी ना करें दोस्तों। आप ये करें कि दीवार के साइड साइड में खड़ा ईंट यानी तीन इंच का ईंट का चौड़ाई करें दोस्तों साइड से। हाँ, लेकिन आपका दीवार नीचे से पंद्रह इंच का होना चाहिए, तभी आप ये काम कर पाओगे, ठीक है दोस्तों। आप Beam बांधेंगे जैसा कि आप लिल्टर में बांधते हो, ठीक है। जब आपका जोड़ा हो जाए दोस्तों, तीन इंच का आप पार्टीशन चारों तरफ आपका हर दीवार में हो जाए दोस्तों, तो आप Beam बांधेंगे जिस तरह से आप लिल्टर में बांधते हो, ठीक है। जितना लंबाई चौड़ाई दीवार का हो आप नाप लेंगे, उसके हिसाब से आप Beam बांधेंगे दोस्तों। उस पर रिंग डालेंगे दोस्तों, सात चार का रिंग डालिएगा आप, जिस तरह से लिल्टर में हम लोग Beam बांधते हैं उस तरह से Beam बांधेंगे। उसके बाद जो Beam आपने बांधा है उसे नापी के अनुसार हर दीवार पे डाल लेंगे, ठीक है। उसके बाद आप ढलाई कर सकते हैं दोस्तों। जी हाँ, उस पर आप ढलाई कर दे दोस्तों। इस तरह से काम करें आप। हाँ, भले आपको दोस्तों आपका काम में बजट थोड़ा बढ़ सकता है, लेकिन आपका काम एकदम परफेक्ट होगा। और आप ऐसा काम कीजिए दोस्तों, आपका प्लिंथ कभी क्रैक नहीं होगा। वीडियो आपको अगर कहीं से भी अच्छा लगे तो आप एक कमेंट कर दीजिए, ज़रूर कर दीजिए दोस्तों। तो आप इस तरह से काम करके अपने घर को मजबूत बना सकते हो, या आप एक कारीगर हो तो आप किसी का घर इस तरह से बनाकर बनाकर दोस्तों बढ़िया से मजबूती दे सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।